नमस्कार दोस्तों पैंथर गडमी में आप सभी लोगों का हारदिक स्वागत है उमीद है आप सारी लोग स्वस्त होंगे मस्त होंगे और अपनी सफलता के लिए रिंतर प्रयासरत होंगे डेली की तरह आपके अंदर सकारात्म पुर्जा बनी रहे हम लोग सेसन की सुरुवाद दो सब्द मोटिवेशनल कोर्ट से करेंगे आईए देखें यहां चार लाईने बहुत सुन्दर से लिखी गई है जब तूटने लगे हांसला तो बस यह याद रखना बिना मेहनत के हांसिल तक तो ताज नहीं होते ढूड लेना अधेरे में ही अपनी मंजिल दोस्तों क्योंकि जुगनू कभी रोसनी के मोहताज नहीं होते मतलब जो आपका आतमबल है इसको इतना मजबूत बना के रखना है कि आपको किस्मत का सहारा या किस्मत के भरोसे बैठना ही ना पड़े आप अगर अपने आतमबल को मजबूत बनाये रखेंगे तो आपने शित ही सफल होके आएंगे इसी उमीद के साथ डेली की तरह आपसे यही गुजारिस है कि आप सेसन में सुरुवात से लेकर अंततक बने रहिए आज की सीरीज में बहुत ही महत्पूर्ण प्रस्णों का कलेक्शन किया गया है जो की विगत प्रस्ण पत्रों को अगर उठा कर देखेंगे तो वहां से इन से सम्मांधित प्रस्ण पूचे गए हैं तो आएए देर ना करते हों लोग सेसन की सुरुवात करें आएए देखिए पहला प्रस्ण आपका दिया गया है हाल ही में किसने अस्थानिय भासा के साहित्य को प्रोशाहन देने के लिए कलाम वेबसाइट लांज किया अब यहां देखे कलाम वेबसाइट की बात हो रही है तो पहला प्रस्ण यह भी बन जाता है कि कलाम वेबसाइट किसके दवरा लांज किया गया तो बिकलप आपका दिया गया है प्रदान मंत्री नरिंद मोदी द् deste अर राश्टपती रामनाथ कोबिन जी और तीसरा दिया गया है ओम भिल्ला जी चौथा दिया गया है अमिस्ता तो यहाँ पर जो सही विकलप आपका होगा विकलप नंबर सी सही होगा ओम बिर्ला जी के द्वारा कलाम बेव साइट लांच किया गया उसका उद्धेश क्या है प्रसन में ही मेंसन है अस्थानिय भासा के साहित को प्रोसाहित करना अब यहां से हम ओम बिर्ला जी से संबंध किस राज से है तो राजस्थान से है अगर हम राज बेवस्ता के दृष्टि कौन से देखें तो लोकसभा, राजसभा और संसद ये किन अनुछेदों में बनडित है तो इसके लिए एक छोटा साट्री क्याद रखना है सरला सरला से आसा यहां है यह है सा से संसद संसद ये बनडित है 79 अनुछेद 79 में जबकी रा से राजसभा यह बनडित है अनुछेद 80 में अनुछेद 80 में जबकी ला से लोकसभा यह बनडित है अनुछेद 81 अनुछेद 81 में अगर आपको याद है सरलाख तो आपको प्रस्ण कठिन नहीं लगेगा कि संसत किस अनुचेद में है, राजसभा किस अनुचेद में है, लोगसभा किस अनुचेद में है अब आईए कुछ मातपूर्ण जानकारी और भी देखें कि पहले भारत के पहले लोगसभा ध्यक्ष कौन थे तो जीवी मावलंकर जी थे और सत्रामी लोगसभा के अध्यक्ष कौन है, तो ओम बिरला जी है, अगर हम बात करें इहीं पर लोगसभा के अध्यक्ष का किस अनुचेद में वाणन है, तो मित्रों या अनुचेद 93 में वाणित है और लोगसभा से ही सम्मंदिच आपसे प्रसंद बहुत बार ही पूछा गया है कि कौन सी सभा अस्थाई है और कौन सी सदन जो है वो आस्थाई है, तो लोगसभा जो है, लोगसभा ये आस्थाई आस्थाई है, जबकि राजसभा ये अस्थाई है, अब यहीं पर बात करें अगर, तो लोगसभा और राजसभा की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है, तो संयुक्त बैठक संयुक्त बैठक, संयुक्त बैठक जो है, ये राष्ट पती, राष्ट पती, राष्ट पती महोदे द्वारा बुलाई जाती है, जबकि इसकी अध्यक्षता कौन करते हैं, तो इसकी अध्यक्षता लोगसभा अध्यक्ष करते हैं, अगर हम यहीं बात करें कि संयुक्त बै ठकी बात की गई है अगर हम बात करें कि धन विधेक का नेड़े कौन करता है कि या धन विधेक है या नहीं है तो इसका लोगसभा अध्यक्ष जो है वही धन विधेक है या नहीं इसका नेड़े लोगसभा अध्यक्ष करते हैं साथी साथ धन विधेक कहां पर पारित होता है तो सिर्फ लोकसभा में पारित होता है अगर हम यही बात कर लें यह भासा से सम्मनित बात हो रहे है दोस्तों तो भारत के सम्मिधान में भाग सत्रा भाग सत्रा में भासाओं का वर्णन है और कितनी भासाओं का वर्णन है 22 भासाओं का वर्णन है आईए इसी क्रम में हम लोग आगे देखें आपका दूसरा प्रस्ण है हाली में UNCCD सबसे पहले ही जाने कि इसका फुलफाम क्या है तो संयुकतराष्ट कन्वेंशन टू कमबैक्ट डिजर्टिफिकेशन का आयोजन किस देश में किया जाएगा पहला विकल्प आपका दिया गया काउंगो दूसरा दिया गया कोटे दी आईवरी और तीसरा दिया गया गया ग्लासगो चोथा दिया गया मिस्ट बहुत ही मातपूर पर्यावरल के पोर्शन से मातपूर प्रस्ण है और बैठक और आयोजन से प्रस्ण लगातार बने है तो किस प्रशंड का सही एंसर जो होगा आपका आईवरे, कोटे दी आईवर होगा, अब यहां यह किस महादीब का देस है? तो यह अफरीका, अफरीका महादीब का देस है, इसकी राद्धानी यामो, यामो, शुक्रो है, साथी साथ अगर हम बात करें, कि ये कौन सा संस्क्रण है तो मित्रों या कॉप 15 है यहां कॉप का आसा है Conference of Parties और यह 15 संस्क्रण है इसका आयोजन कोटे डी आईवरी में किया जाएगा या आईवरी कोष्ट में किया जाएगा जिसकी राधानी यामो सुप्रो है अब यहीं ध्यान रखना है पिछला कॉप 14 का आयोजन कहां किया गया था तो कॉप 14 का आयोजन नई दिल्ली नई दिल्ली भारत नई दिल्ली भारत में किया गया था भारत में किया गया था इसी कारण काप 15 से ज़्यादा important आपका काप 14 है कि बिछला जो काव 15 है इसका आउजन तो आईवरी कोष्ट में किया जा रहा है जो कि अफरीका का देश है जबकि काव 14 का कहां पर किया गया था वो भारत के राध्धानी जो है नई दिल्ली में किया गया था और इसमें भाग लेने के लिए भारत के प्रधानमंत्री जी इसका 15 का उद्धेश है तो यहां पर हमको ये भी जानना चाहिए कि विश्व मरुस्थली करण दिवस कब मनाया जाता है तो प्रतेक वर्ष 17 जून को विश्व मरुस्थली करण दिवस के रूप में मनाया जाता है अब एक question और भी यहां से ध्यान रखिए जो की आवश्यक है आप से पूँचा गयाएगा कि कॉप 26 का आयोजन कहां किया गया तो कॉप 26 का आयोजन जो है यह कहां किया गया यह glass go glass go में किया गया जबकि कॉप 27 का आयोजन कहां किया जाएगा तो इसका आयोजन मिस्त्र में किया जाएगा यह कॉप जो है इसका सम्मन्द green house गैसों के उतसरजन से है जबकि इस कॉप 13 का सम्मन्द जो है यह मरुस्थली करण के रोक थाम से है तो इसे नते क्रम में confusion आपको न आयोजन ग्लासको में जबकि कॉप 27 का मिस्त्र में कॉप 15 का कोटे दी आईवरी में किया जाएगा जिसका राधनी याम शुकरो है जबकि कॉप 14 का आयोजन भारत में किया गया था आईये दोस्तों अगला प्रस्ट देख ले हाल ही में चर्चा में रहे भारतिय मुख निर तो यहां से प्रस्ण बना है तो आईए हम देखें पहला दिया गया है सुसील चंद्रा दूसरा दिया गया राजीव कुमार तीसरा दिया गया सुकुमार सेन चौता दिया गया है वी एस रामा देवी तो यहां जो सही अंसर होगा विकल्ब नंबर बी होगा अब विकल्ब न शंद्रा जी का स्थान लेंगे और ये चौदा मई को इनका कारिकाल पूरा हो रहा है और 15 मई से राजिव कुमार जी भारत के मुख निर्वाचन आयोग के रूप में पदभार समा लेंगे। तो भारत के मुख निर्वाचन आयोग का गठन कम हुआ था तो 25 जनवरी 1950 इसबी को भारत में निर्वाचन आयोग का गठन हुआ था अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि निर्वाचन आयोग के पहले अध्यक्ष किसे न्यूग किया गया था तो सुकुमार सेन सुकुमार सेन जी को पहला अध्यक्ष न्यूक किया गया था आप से प्रस्ण पूछा भी गया है विगत PCS की परिच्छा में कि भारत की एक मात्र महिला मुख्य आयुक्त के रूप में कौन रही है तो भारत की पहली भारत की पहली मुख्य निर्वाचन आयुक्त मुख्य निर्वाचन आयुक्त के रूप में BS BS रमादेवी BS रमादेवी रही और ये एक मात्र निर्वाचन आयुक्त है साथी साथ अगर हम यही बात करें निर्वाचन आयोग किस भाग में बाणित है अनुछेद कहां से कहां है तो अनुछेद मित्रों आपको ध्यान रखना है 324 से 329 तक निर्वाचन आयोग की बात की गई है जबकि निर्वाचन आयोग की गठन की बात जो है यह 324 में किया गया है अगर हम यही बात कर लें कि 12 वर्स से 18 वर्स मतदान की आयोग की घोसडा किस सम्मिदान समसोधन द्वारा किया गया है तो यह भी प्रस्ण आतियंत ही महत्तपूर्ण है तो 16 सम्मिदान समसोधन 1989 इसबी में जो पहले मतदान की आयोग किस वर्स हुआ करती थी उसको घटा कर 18 वर्स किया गया यह अतियंत ही माक्तपूर्ण सारे प्रस्ण लिखे गए है अगर आप विगत वर्सों का प्रस्ण पत रुठा के देखेंगे तो यहां से आपको प्रस्ण जरूर मिल जाएंगे आईए हम लोग यह प्रस्ण देखें हाल ही में चर्चा मेरा नाटो संगठन के कौपरेटिव साइबर डिफेंस सेंटर आफ एक्सिलेंस में कौन सा देश सामिल गए तो विकल्प आपका पहला दिया उत्तर कोरिया दूसरा दच्छिड कोरिया तीसरा थाइलेंड चौथा दिया गया जापान तो इस प्रस्टित का जो सही अंसर होगा विकल्पनमबर भी सही होगा, दच्छिड कोरिया दच्छिड कोरिया की राधधानी क्या है तो ये राधधानी Siyol है और दच्छिड कोरिया Asia का पहला देश है जो NATO के कौपरेटिव Cyber Defense Center आप Excellence में सामिल है अगर हम बात करने उत्तर कोरिया की तो इसकी राध्धानी प्योंग यांग है और उत्तर कोरिया तथा दच्छिड कोरिया के मद्द की विभाजन रेखा जो है उसका नाम अनतिस्वी सामांतर रेखा है अगर हम यही बात करने साइबर साइबर डिफेंस सेंटर आफ एकसीलेंस का तो हाल ही में चर्चा में रहा विश्व का सबसे बड़ा साइबर साइबर सम्मेलन का आयोजन कहां किया गया? तो एस्टोनिया में किया गया इसका उद्देश क्या है देशों या तमाम सारे अस्थानों पर साइबर अटेक को रोक थाम करने के लिए या सम्मेलिम किया गया साथी साथ अब यहां आपको ध्यान रखना है कोपरेटिव साइबर डिफेंस सेंटर आप एकसिलेंस में एसिया का पहला देश सामिल हुआ उसका नाम दच्छिड पोरिया है जिसकी राधनी सियोल है अब यहीं से सम्मंधित नाटो से अगर हम बात करें तो नाटो नाटो का फुलफाम जो है नाट अट्लांटिक टीटी आर्गिनाइजेशन इसका फुलफाम है और इसकी अस्थाप देना है यूरोपिये यूरोपिये यूनियन यूरोपिये यूनियन का भी मुख्याले कहां है ब्रूसेल्स में है और ब्रूसेल्स किसकी राधधानी है वेल्जियम की राधधानी है अगर हम यहीं बात कर लें नाटो में कितने देश हैं तो नाटो में कुल 30 देश हैं अग आपम राइफल्स के सम्मानित किया गया अब यहाँ बात हो रहा है किस आपरेवचन के जीवित सैनिकों तो यहां पहला दिया गया आपरेशनGDU दूसरा दिया गया आपरेशन दिया गया आपरेशन dent hay तो यहाँ पर जो सही विकल्प है विकल्प नमबर D सही होगा आपरेशन दुधी आपरेशन दुधी कब हुआ था तो 1991 में जम्बू कास्मीर जम्बू कास्मीर में आतंकवादियों की समाप्ती के लिए एक अभियान चलाया गया था जिसका नाम रखा गया था आपरेशन दुधी और इसमें बहुत सारे आतंकवादियों को मार गिराया गया था और मुझसे जो कुछ बचे जीवित रिटायर्मेंट के बाद कुछ जीवित जो सैनिक हैं उनको आसम राइफल्स के द्वारा सम्मानित किया गया है अब यहां पर आपको यह भी ध्यान रखना है कि आसम राइफल्स के द्वारा सम्मानित किया गया है तो हाल ही के दिनों में आसम के तीन दिवसिये दोरे पर कोन गये थे रच्छा मंतरी राजनास से साथी साथ आपको याद रखना है कि राष्टपती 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 कलर राष्टपती कलर अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है तो आसम पुलिस को राष्टपती कलर अवार्ड से सम्मानित किया गया और यह पुरसकार पाने वाला देश का दसमा राज्य है इससे पहले कौन पाया था तो इससे पहले उत्तरप्रदेश पा चुका है तो इसतराबाद की निजाम पर कुलिस कारोई का जो मिशन था उसका नाम क्या था उसका नाम आपरेशन पोलो था अगर हम बात करें आप्रेशन सर्धवा की तो BSF के द्वारा घुसपैठियों को रोकने के लिए राजस्थान में एक आप्रेशन चलाया गया जिसका नाम आप्रेशन सर्धवा रखा गया अब यहीं से कुछ मातपूर और भी प्रसना आपको याद रखना है चर्चा में रहा आप्रेशन गंगा का संबन किस्से है तो यूक्रेन में फसे भारतिय विद्यार्थियों को या भारतियों को वहां से वापस लाने के लिए जो आप्रेशन चलाया गया उसका नाम था आपरेशन गंगा और आपसे प्रस्ण पूछा भी जा सकता है कि आपरेशन देवी सक्ती का संबंध किस्से है तो आपरेशन देवी सक्ती का संबंध जो है अफगानिस्तान में फसे भारतियों को बाहर निकालने से है आईए इसी करम में हम लोग अगला प्रस देख लें हाल ही में प्रधान मंत्री के दोरा किस राज में उतकर्स उतसो का उतगाटन किया गया अब यहां ध्यान रखना है उतकर्स उतसो उतकर्स उतसो का उतगाटन कहां किया गया अब इस उतकर्स उत्सो का उद्देश क्या है दोस्तों तो गुजरात राज में सामुहिक रूप से चार योजनाओं को सामाने जन सामाने तक पहुँचाना या जनता तक सुलबता के साथ पहुँचाने के उद्देश से उतकर्स उत्सो का आयोजन किया गया और जिसका उद् महोसो का आयोजन कहां किया गया राजस्थान में सिगमो महोसो या सिगमो फैस्टिबल कहां मनाया जाता है तो यह सिगमो जनजात गोवा में पाई जाती है तो वहां मनाया गया साथी साथ आपको याद रखना है अभी हाल ही में त्रिसूर पूरम उत्सो का आयोजन कहां किया जाते हैं आए इसी क्रम में हम लोग आगे बढ़ें और देखें अभी यहां उत्तर प्रदेश से सम्मझेट कुछ महत्त पूट जैसे उत्तर प्रदेश में आगरा महोसो का आयुजिन किया जाता है तो महोसो से भी लगातार प्रस्ण बने आए इसी क्रम में अगला देख ले हाल ही में स्रिलंका के प्रदानमंत्री के रूप में किसने सबद गराण किया तो यहां पहला दिया गया है रानिल विक्रम सिंदे दूसरा दिया गया है महिंद्रा राक्षपक्षे तीसरा दिया गया गोता बाया राजपक्षे चौथा दिया गया इनमें से कोई नहीं तो बित्तिय आइस्थिर्ता और जन आक्रोष को देखती हुए हाल फिलहाल के दिनों में वहां के जो प्रधानमंत्री पूर्व प्रधानमंत्री जी थे महिंद्रा राजपक्षे जी ने अपने पद से स्थीपा दे दिया और नए प्रधानमंत्री के रूप में सपत लिया है रानिल बिक्रम सिंदे जी ने नए प्रधान मंतरी के रूप में सपत लिया है जब की गोताभाय राजपक्षे जी स्रीलंका के राष्टपती के रूप में अपने पद पर बने हुए हैं आने वाले 17 मई को आभिश्वास प्रस्ताव आभिश्वास प्रुस्ताव गोताबाई राजपक्षे के विपक्ष में लाए जाने की योजना बनाई जा रही है। अब इसमें क्या होगा ये आने वाले समय में आपको जानकारी मिलेगी। अगर हम बात करें ये स्रिलंका से समंदित तो स्रिलंका की राध्धानी जो है जैबर्धने पुरे कुट्टे है। साथी साथ पाक जल्डमरु मद्ध भारत हो स्रिलंका के मद्ध है और यह मनार की खाड़ी और बंगाल की खाड़ी को जोड़ता है। अगर हम बात कर लें स्रि लंका के साथ तो स्लीनेक्स स्लीनेक्स युद्धव्यास किन-किन डेशों के बीच में किया जाता है या मित्रशक्ति युद्धाब्यास किन किन देशों के बीच में होता है तो भारत और स्रीलंका के मद्द में ये युद्धाब्यास होते हैं आईए इसी करम में हम लोग अगला प्रसंद देख लें हाल ही में किस भारती पुरात्त तो अस्थल से पांच हज़ार साल पुरानी आबूसल बनानी की फैक्टरी की खोज की गई है अब यहां बात हो रही है पांच हज़ार साल पुरानी तो पहला दिया गया है धौला वीरा दूसरा दिया गया है राखी गड़ी तीसरा दिया गया है बनावली और चोथा दिया गया है यहाँ पर रोपड तो यहाँ जो सही होगा विकल्प नंबर भी सही होगा राखी गड़ी यह किस राज में है तो यह हरियाना राज में है हरियाना राज में है राखी गड़ी किस नदी के टट पर इस्तित है तो यह से संबंदिट देखें तो यहां प्रस्ण में भी ऊठ गया कि 5000 साल पुराणी आप उसर बनाने की factory मिली है तो यह मिली है राखी गड़ी से अब राखी गड़ी से संबंदित या यह सारे जो अस्थल दिये गये हैं यह किस से संबंदित है हडपा सभ्यता से संबंदित है तो हडपा सभ्यता से आप से प्रस्ण पूछा जाता है कि यह अस्थल किस राज में है वारत के किस राज में है तो धौला वीरा को अगर देखें दोस्तों तो यह गुजरात राज में है अगर हम बात करें राखिगडित की को ह अगर यहीं बात हो कि हडबपा सभेता का सबसे बढ़ा गोधी वाडा किस राज्य में या कहां इस्थित था तो धुला वीरा या लोथल जो है ये सबसे बड़ा पत्तन या आप इसको गोदिवाडा कह लीजिए तो ये भी जो था ये लोथल में इस्थित था और लोथल कहां इस्थित है ये गुजरात राज्ज में इस्थित है समुद्री संग्रहले का अस्थापना कहां किया गया है तो समुद्री संग्रहले की अस्थापना गुजरात राज में किया गया है और आपसे पूचा गया है जुते हुए खेत का साक्ष कहां से प्राप्त होता है तो राजस्थान की बनावली से जुते हुए खेत के साथ शप्राप्त होते हैं आए इसी क्रम में हम अगला प्रस्म देख लें हाली में किस राजसरकार ने मिड़े मील के साथ नास्ता देने का निर्डे लिया है अब देखिए यहाँ पहला विकल्ब दिया गया है केरल दूसरा दिया गया आंदप्रदेश तीसरा दिया गया तमिलनाड चोथा दिया गया करनाठा इसमें सही विकल्ब आपका मित्रो तमिलनाड होगा विकल्ब नमबर सी साथी साथ अगर हम बात करें बहुत ही चर्चित योजना है ये मिड़े मील योजना ये केंद्र सरकार की योजना है ये कब प्रारम हुआ यहां से भी प्रस्ण बना था तो 1995 इस भी में मिड़े मील प्रारम किया गया था अगर हम यहीं बात कर लें तमिलनाड राज से सम्मंधित तो तमिलनाड राज में ही सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व है जिसको T-multiply 2 पुरुस्कार से सम्मानित किया गया दो हजार इकीस का जब कि 2022 का पीली भी टाइगर रिजर्व को दिया गया था अगर हम भी बात कर लें आंदप्रदेश की तो हाल ही में आंदप्रदेश ने 13 नए जिलों का गठन किया और अपना नए नक्सा जारी किया तो यहां से पूछा जा सकता है कि टोटल अब जिले कितने है तो आंदप्रदेश में टोटल 26 जिले हैं अगर हम बात करें करनाटक के बारे में तो सांस अभियान किस के द्वारा या किस राज्जी के द्वारा प्रारम्द किया गया है या किस के द्वारा चलाया जा रहा है तो वो करनाटक राज्जी के द्वारा चलाया जा रहा है और इसका सम्मध निमोनिया के उनमूलन से है पाक्स के लच्छन या सिम्टम पाए गए बच्चों में और ये कैसे होने वाली विमारी है ये वाइरस की विमारी है और जिसमें टमाटर जैसे लाल रंके चकते पड़ जाते हैं इसी कारण इसका नाम टमाटर पाक्स रखा गया है जो आपके ये 10 कोश्चन का जो सिरीज है ये आखरी आपका प्रस्ण है पुस्तक से प्रस्ण पूछा गया है हाल ही में जारी दा इस्ट्रगल फार पुलिस रिफार्म्स इन इंडिया पुस्तक के लेखा कौन है तो यहां पहला दिया प्रकास सिंग दूसरा राजिस तलवार तीसरा आलोग चक्रवाल और चोथा द जवस्था को और ज्यादा सुद्रड और एडवांस कैसे बनाया जा सकता है इसमें प्रहईस बुक के माध्यम से प्रकास सिंग जी दूसरा ये लिखा गया है और सुझाव इसमें दिये गए हैं ये प्रस्ण जो है आपके दस प्रस्णों की सीरीज के साथ और इस्टेटिक करंड के साथ यहीं सीरीज समापत हो रही है और आपको उर्जावान बनाये रखने के लिए पुना दो सब्द लिके गए हैं ना हम सफन ना किसी हमनसी से निकलेगा हमारे पाओं का काटा हमी से निकलेगा मतलब अगर आपको सफल होना है तो इसमें कोई दूसरा आपका मद जयान रखते रहिए हसते रहिए मुस्क्राते रहिए जय हिन जय भारत